नमस्कार दोस्तों, हम सीख रहे हैं टू डी Animation और टू डी Animation में आपको बता रहे थे Animate सीसी के बारे में। तो मैंने पीछे के वीडियो में आपको दिखा रहे थे कि इस कैरेक्टर जो साइड व्यू है इसको कैसे क्रिएट करते हैं। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं और आज की इस वीडियो में आपको दिखाऊंगा इसके जो हेड होते हैं उसको हम कैसे क्रिएट करते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो हमने पीछे के वीडियो में आपको ये दिखाए थे कि इसके बॉडी को हम क्रिएट करके, तो चलिए देखते हैं। तो हम इसके लेयर के अंदर जाते हैं और यहाँ पे देख सकते हैं ऑलरेडी हमने सभी को लेयर वाइज में क्रिएट किया था सभी पार्ट को। तो हम क्या करते हैं, यहाँ से एक न्यू लेयर क्रिएट करते हैं। यहाँ से यहाँ पे मैं एक न्यू लेयर क्रिएट करूँगा और यहाँ से मैं इसके हेड को क्रिएट करता हूँ। पी प्रेस करते हैं और यहाँ से पहले मैं इसके हेयर को क्रिएट करूँगा। इस टाइप से मैंने इसको क्रिएट किया है। उसके बाद मैं यहाँ से एक न्यू लेयर क्रिएट करूँगा। अब की बार मैं इसके जो है फेस के बैकग्राउंड को क्रिएट करूँगा। इस टाइप से इसके फेस के बैकग्राउंड को क्रिएट किए। फिर से मैं एक न्यू लेयर क्रिएट करता हूँ। इस बार मैं इसके जो है ईयर को क्रिएट करूँगा और मैं इसको पूरा को सेलेक्ट करता हूँ और मैं रखता हूँ साइड में यहाँ पर इस टाइप से। और इसका कलर हम फेस का कलर सेम रखेंगे और जो ये हेयर का कलर है इसको हम ब्लैक करेंगे और इसका कलर भी हम सेम रखते हैं। अब क्या करेंगे, ये जो हेयर है इसको मैं रखता हूँ ऊपर और इसके यहाँ पर इस टाइप से, और इसको मैं क्या करता हूँ यहाँ से मैं डिलीट कर देता हूँ इसके जो लाइन है। अब इसके मैं जो आई है उसको क्रिएट करेंगे। यहाँ से एक न्यू लेयर क्रिएट करते हैं, पी प्रेस करते हैं इसका सेम कलर ब्लैक रखेंगे, इसको भी ब्लैक रखेंगे और इसका जो कलर होगा ये वाइट होगा। यहाँ से मैं इसको जो है थोड़ा सा पतला कर देता हूँ कुछ इस टाइप से। और इसके मैं आउटलाइन को मैं डिलीट कर देता हूँ। इस टाइप से क्रिएट हो गया है। अब मैं इसके क्या करूँगा, Lips को क्रिएट करूँगा। तो यहाँ से एक मैं न्यू लेयर क्रिएट करता हूँ, पी प्रेस करते हैं इस टाइप से, और यहाँ पे एक बीच में मैं लाइन क्रिएट कर देता हूँ। इसका कलर अलग अलग कर दिए, इसको मैं यहाँ से रिमूव कर देता हूँ। इसको मैं रखता हूँ यहाँ पर इस टाइप से। और इसका जो कलर है मैं सेम Lips के जैसा रखूँगा जिसका ये कलर है। यहाँ से कलर पिक करते हैं और इसके अंदर जाते हैं, सेम फिल कर दिए। फिर से इसका कलर पिक करते हैं, फिल कर दिए। अब मैं क्या करूँगा, इसके आउटलाइन को मैं यहाँ से रिमूव करता हूँ इस टाइप से। इसको मैं यहाँ से रिमूव कर देता हूँ। अब हमारा कैरेक्टर जो है कुछ इस टाइप से क्रिएट हो गया, आप देख सकते हैं। और इसके जो पैर हैं मैं इसी को कॉपी यहाँ से करता हूँ, इसको कॉपी किए यहाँ से और इस लेयर के अंदर गए, यहाँ पे मैं एक न्यू लेयर क्रिएट करता हूँ और मैं यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ इस टाइप से। और मैं इसको डिस्ट्रीब्यूट लेयर कर देता हूँ, इसको मैं थोड़ा सा इस टाइप से कर देता हूँ।
तो ये हमारा जो है कैरेक्टर प्रॉपर क्रिएट हो गया है। और मैं इस हेयर को क्या करता हूँ, यहाँ से एफ एट करके सिंबल में कन्वर्ट करता हूँ, इसको भी एफ एट करके सिंबल में कन्वर्ट करता हूँ कि आई का एक अलग से हम करेंगे, सिंबल में कन्वर्ट करते हैं। और ये Lips को भी। अब हम क्या करते हैं, ऊपर के जितने भी हेड पार्ट हैं इसको मैं सेलेक्ट करता हूँ, इस पार्ट को, और सिंबल में कन्वर्ट कर देता हूँ। ये हमारा एक साथ बन गया। अब मैं क्या करूँगा, इसको डिस्ट्रीब्यूट करता हूँ, डिस्ट्रीब्यूट कर देता हूँ और ये हमारा, इसको भी मैं सिंबल में कन्वर्ट कर देता हूँ। यहाँ से हम कट करते हैं इसको, एक न्यू लेयर क्रिएट करते हैं, कंट्रोल शिफ्ट we कर देते हैं, सेम जगह पे प्लेस हो गया। और इसके लेयर के अंदर जाते हैं, एक यहाँ पे जो है वाइट कलर का एक लगा देते हैं, जो कि कान में जो पहनी हुई थी कलर, इसको मैं वाइट कर देता हूँ। इसके आउटलाइन को मैं हटा देता हूँ। तो आप देख सकते हैं मेरा जो है कैरेक्टर कुछ इस टाइप से क्रिएट हो गया है। और इतना करने के बाद एक चीज़ और है, इसके जो हेयर है इसको हमको पीछे करना है। तो मैं क्या करता हूँ, इसके जो हाथ हैं ये यहाँ से मैं इसको पहले डिलीट कर देता हूँ और ये हाथ जो है इसको मैं ऊपर करता हूँ। इस तीनों हाथ को मैं ऊपर कर दिया और ये जो है एक, इसको भी मैं करूँगा ऊपर। अब देख सकते हैं इस टाइप से हमारा जो है क्रिएट हो गया है। तो ये था दोस्तों कोई भी जो साइड व्यू कैरेक्टर होता है उसको हम कैसे क्रिएट करते हैं। तो आशा करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगेगा। अगर दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर करें और दोस्तों के साथ शेयर भी करें। अगर दोस्तों मेरे इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, जिससे मैं कोई भी आगे वीडियो लेकर आऊँ तो उसका अपडेट आपको तुरंत मिल जाए। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए thank you.